हमारी परंपराओं ने इन गवरव गाथाओं को जिवन्त रखा साथियों अगर हमें भारत को भविश्य में सफलता के सिखरों तक ले जाना है तो हमें अतीत के संकुची इतना जरियों से भी आजाद होना पड़ेगा इसलिए आजादी के अमरित कालवें देश ने गुलामी की मानसिक्ता के मुक्ति का प्राण फुंका है भीर बाल दिवस देश के उन पंच प्राणों के लिए प्राण वायू की तरह है साथियों इतनी कम उम्र में साब जादों के इस बलीदान में हमारे लिए एक और बड़ा उपदेश छिपा हुआ है आप उस दोर की कल परां करिए आवरंग्जेब के आतंग के खिलाब भारत को बदलने के उसके मनसुबह के खिलाब गुर्गोविन सी जी पहाड की तरक खड़े थे लेकिन जो रावर्ची साब और फतेशी साब जैसे कम उम्र के बालकों से आवरंग्जेब और उसकी सल्तनत की क्या दुश्मनी हो सकती थी दुन दिर्जोस बालकों को दिवार में जिन्दा चुनवाने जैसी दरीन की क्योंकि गई वह इसलिए क्योंकि आवरंग्जेब और उसके लोग गुर्गोविन सींग के बच्चों का धर्म तलवार के दम पर बदलना चाहते थे जिस समाज में जिस रास्त में उसकी नई पीड़ी जोर जुल्म के आगे गुटने टेक देती है उसका आत्म विश्वास और भविश्य अपने आप बन जाता है लेकिन भारत के वो बेटे वो वीर भारत मौट से भी नहीं गवराए वो दिबार में जिन्दा चुन गए लेकिन उन्होंने उन आतताई मनसुमों को हमेशा के लिए दफन कर दिया यही किसी भी रास्त के समर्तिवा का सामर्त होता है युवा अपने साहत से समय की धारा को हमेशा के लिए मोड देता है इसी संकल्प शक्ति के साथ आज भारत की युवा पीडी भी देश को नई उचाई पर ले जाने के लिए निकल पड़ी है और इसलिए अब 26 दिसम्बर को वीर बाल दिवस की भूमिका और भी एहम हो गई है साथियों सिख गुरु परंपरा केवल आस्ता और आध्यात्म की परंपरा नहीं है ये एक भारत सेष्ट भारत के विचार का भी प्रेरना पुंज है हमारे पवित्र गुरु गरंद साहब से बड़ा इसका उदारन और क्या हो सकता है इसमें सिख गुरुओं के साथ साथ भारत के अलग-अलग कोणों से पंदरा संतों और चौदा रचनाकारों की बाणी समाई इत है इसी तरह आप गुरु गोविन सींजी की जीवन यात्रा को भी देखिए उनका जन्मा पुर्वी भारत में पट्टनाबे हुआ उनका कारेख्यत्रा उत्तर पस्तीमी भारत के पहाड़ी अंचलों में रहा और उनकी जीवन यात्रा महराष्ट में पुरी हुई गुरु के पंच प्यारे भी देख के अलग-अलग हिस्सों से थे और मजे तो गर्व है कि पहले पंच प्यारों में एक उस धर्ती से भी था द्वारिका से गुजरात से जहां मुझे जन्मा लेने का सोगवागे मिला है ग्यक्ति से बड़ा विचार विचार से बड़ा राष्ट्र राष्ट्र प्रथम का यह मंत्र गुरु गोविन सींजी का अतल संकल पता है जब वो बालक थे तो यह प्रस्ट आया कि राष्ट्र धर्म की रक्षा के लिए बड़ी बलिदान की जरुरत है उन्होंने अपने पीता से कहा कि आप से महान आज कौन है यह बलिदान आप दीजिए जब वो पीता बने तो उसी तत्परता से उन्होंने अपने बेटों को भी राष्ट्र धर्म के लिए बलिदान करने में संकोच नहीं किया जब उनके बेटों का बलिदान हुआ तो उन्होंने अपनी संगत को देखकर कहा चार मुए तो क्या हुआ जीवत कई हजार अर्थात मेरे चार बेटे मर गए तो क्या हुआ संगत के कई हजार साती हजारों देश वासे मेरे बेटे ही है देश प्रथाम नेशन फस्को सर्वोपरी रखने की ये परंपरा हमारे लिए बहुत बड़ी प्रेना है इस परंपरा को ससक्त करने की जिम्मेदारी आज हमारे कंदों पर है साथियों भारत की भावी पीड़ी कैसी होगी ये इस बात पर भी निर्भर करता है वो किस से प्रेना ले रही है भारत की भावी पीड़ी के लिए प्रेना का हर सोत इसी धर्ती पर है कहा जाता है कि हमारे देश भारत का नाम जिस बालग भारत के नाम पर पड़ा वो सीहों और दावनावों तक सावहार करके ठकते नहीं थे हम आज भी धर्म और भक्ती की बात करते हैं तो भक्त नराज प्रहलात को याद करते हैं हम दैर्यों और विवेक की बात करते हैं तो बालग जुरू का उदाव देते हैं हम मृत्यू के देवता यमराज को भी अपने तब से प्रभावित कर लेने वाले नची केता को भी नमन करते हैं जिस नेत्वी नची केता ने बाल्यकाल में यमराज को पूछाता मत्यू क्या होता है हम बाल राम के ज्ञान से लेकर उनके शवर्य तक वशिष्ट्र के आस्रम से लेकर विश्वा मित्र के आस्रम तक उनके जीवन में हम पग पग पर आदर्स देखते हैं प्रभुराम के बेटे लवकुष की कहाने भी हर माँ अपने बच्चों को सुनाती है स्रीकरस्टन भी हमें जब याद आते हैं तो सबसे पहले काना की वो च्छबी याद आती है जिनकी बौशी में प्रेम के स्वर भी है और वो बड़े बड़े राथ्चों का संहार भी करते हैं उस पवरानी जीउक से लेकर आदरी काल तक दीर बालत बालिकाएं भारत की परंपरा का प्रतिबीम रहे हैं लेकिन साथ यो आज एक सच्छाएं भी मैं देश के थामने दोहरा ना चाहता हूँ साब जादों ने इतना बड़ा बलिदान और त्याक किया अपना जीवन ने उच्छावर कर दिया लेकिन आज की पीडी के बच्चों को पूछेंगे तो उनमें से जादातर को उनके बारे में पता ही नहीं है दुनिया के किसी देश में ऐसा नहीं होता है कि इतनी बड़ी सौर ये गाता को इस तमें भुला दिया जाए मैं आज के इस पावन दिन इस चर्चा में नहीं जाऊँगा कि पहले हमारे हां क्यों वीर बाल दिवस का विचार तक नहीं आया लेकिन ये जरूर कहूंगा कि अमनाया भारत दसकों पहले हुई एक पुरानी भूल को सुधार रहा है किसी भी रास्ट की पहचान उसके सिद्धान तो मुल्यों और आदर्सों से होती है हमने इस यहाँद में देखा है जब किसी रास्ट के मुल्य बदल जाते हैं तो कुछी समय में उसका भवी से भी बदल जाता है और यह मुल्य सुरची तब रहते हैं जब वर्तमान पीडी के सामने अपने अतीद के आदर्स प्रस्त होते हैं यू आप पीडी को आगे बढ़ने के लिए हमेशा रोल मॉरल्स की जरुवत होती है यू आप पीडी को सीखने और प्रेणा लेने के लिए महान व्यक्तित्व वाले नायक नायकाओं के जरुवत होती है और इसलिए ही हम स्री राम के आदर्सों में बहास्ता रखते हैं हम भगवान गौतम बुद्धा और भगवान महवीर से प्रेणा पाते हैं हम गुरु नारग देवजी के वाणी को जीने का प्रयास करते हैं हम महारणा प्रताप और छच्च्रपती वीर सिवाजी महाराज जैसे वीरों को बारे में भी पढ़ते हैं इसलिए ही हम विविन्न जेंतिया मनाते हैं सैक्रों हजारों वर्ष पुरानी गटनाओं पर भी परवों का आयोजन करते हैं हमारे पुर्वजों ने समाज की जरुवत को समझा था और बारत तो एक ऐसे देश के रुप में गड़ा जिसकी संस्कृती परवों और मान्यताओं से जुड़ी है आने वाली पीडियों के लिए यही जिम्मेदारी हमारी भी है हमें भी उस तिंतर और छेतना को चिरंतर बनाना है हमें अपने वैचारी प्रवा को अच्छों न रखना है इसलिए आजादी के अमरत महोतों में देश स्वादिंता समगराम के इत्यास को पुनर जिवित करने के लिए प्रयास कर रहा है हमारे स्वादिंता सेनानियों के विरांगनाओं के आदिवासी समात के योगदान को जन जन तक पहुचाने के लिए हम सब काम कर रहे हैं वीर्बाल दिवस जैसी पुन्यती थी इस दिशा में प्रभावी प्रकास तंब की भूमिका निभाएगी साथ्यों मुझे खुशी है कि वीर्बाल दिवस से नई पीड़ी को जोड़ने के लिए जो क्वीज कंपिटिशन हुआ जो निमंद प्रतियोगिता हुई उसमें हजारों युवाओं ने हिस्सा लिया है जमु कश्मीर हो दक्षिन में पुरी चोरी हो पूरं में नागालेंड हो पस्सिम में राजस्तान हो देश का कोई कोना ऐसा नहीं है जहां के बच्चों ने इस प्रतियोगिता में हिस्सा लेकर के साहब जादों के जीवन के विशे में जानकारी नली हो निमंद नली